वीडियो में आपका स्वागत है। अब आपको मैं बताना चाहूँगा सीलिंग फैन होममेड मशीन के बारे में कि आप सीलिंग फैन होममेड मशीन आप आपके घर पे ही बनाएं और घर पे क्यों बनाएं उसके बारे में भी मैं जानकारी दूंगा और घर पे कैसे बनाएं उसकी ड्राइंग भी मैं आपको बना के बताऊंगा, सारी साइज वगैरह बना के बताऊंगा और आप स्वयं आपके घर पे आप सीलिंग फैन होम मशीन बना सकते हो। और पूरा वीडियो देखोगे तो आपको एक एक बात मालूम पड़ जाएगी। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, ये वाला ये बॉटम का ड्राइंग बनाया हुआ है। ये ड्राइंग नीचे के बॉटम की साइज का है। इसको भाग एक दे रखा है। अब इसकी साइज मैं आपको बता दूं, ये साइज है बारह इंच लंबाई है, साढ़े दस इंच चौड़ाई है और इसका जो ये है ये बारह इंच है, ये अंदर का ये और ये इधर वाला चौड़ाई का साढ़े दस इंची है। ये इसमें लिखा हुआ है, ये साढ़े दस इंची, ये बारह इंची। अब ये वाला एंगल का टुकड़ा लगाया है, ये छः इंच लंबा है। अब ये जो मोटर मंथाने की जो कसी हुई है उसका ये ये जो पत्ती है, ये ये जो पत्ती लगाया हुआ है ये पाँच पाँच इंच का है। ये इसमें वेल्डिंग करा हुआ है। ये आपका नीचे का बॉटम का ड्राइंग आपकी हो गई। आप कभी इसको देखना चाहते हो तो ये वाली साइज मैंने आपको बताया है ड्राइंग में। और ये वाला जो निकला हुआ है ये वाला है, तो ये क्या है, साढ़े तीन इंच लंबा है और साढ़े चार इंच चौड़ा है ये वाला। आप अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब कर दिया है तो बेल आइकन दबा देना और आपको दोस्तों को शेयर कर देना और लाइक ज़रूर करना।
अब इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा, इसके ड्राइंग, अब इसके ड्राइंग ये है, ये स्टेटर है, ये दस इंची लंबा लिया हुआ है, दो पत्ती और इसमें करा हुआ है और ये दो बोल्ट लगाए हुए हैं। ये बारह के बोल्ट है ये, और ये दस इंच की पत्ती है ये वाली, ये दस दस इंच का पत्ती है और ये बोल्ट लगाया हुआ है। और इसमें ये स्टेटर आपकी सुविधा अनुसार इसको आप टाइट कर सकते हो। ये वाला इसका ड्राइंग है, ये वाला। अब ये स्पिंडल है, ये स्पिंडल का, ये स्पिंडल है ये वाला, ये सात इंची की इसकी लंबाई है ये। और ये बेरिंग जो है, ये बेरिंग, ये वाला बेरिंग है ये। ये आपके सुविधा अनुसार, आपके पास ज़्यादा पैसे है तो बड़ा बेरिंग ले ले, और आपके पास पैसे कम है तो छोटा ले ले। छोटा बेरिंग वाइब्रेशन करेगा और बड़ा बेरिंग अच्छा चलेगा। तो आपके सुविधा अनुसार ये लोहा और ये आप लेत वाले को दे सकते हो, इसके हिसाब से आपका साइज बना के बेरिंग में लगा सकता है। बड़ा वाला बेरिंग कोई सा भी आप ले सकते हो सुविधा अनुसार और कर सकते हो। ये ये इसमें बेरिंग जो आपके अच्छा लगे वो ले ले, और स्पिंडल के साइज के अनुसार आप ये लगा लें। अब ये स्पिंडल में यहाँ एक बेरिंग लगा हुआ है, ये यहाँ आपकी डाई में, तो ये डाई में जो बेरिंग लगा हुआ है ये वाला, ये फैन का बेरिंग है, ये बासठ सौ एक का बेरिंग है, ये यहाँ डाई में लगा हुआ है। ये हालो वाला है ये स्पिंडल, तो इसके अंदर ये बेरिंग लगा हुआ है जो आसानी से ये चल जाए, ये ऐसा घूम जाए यहाँ से ये डाई। अब ये आपको बता दिया। अब दूसरा जो है ये, ये ताड़ी का ये बनाया हुआ है, दस इंची का लंबा लिया हुआ है, ये दस इंची है और ये दो ताड़ी है। अब ये दो ताड़ी के तार आपके स्टेट कहाँ से लाएंगे, तो इसके बारे में मैं जानकारी दूंगा कि ये आप जो वेल्डिंग की ताड़ी रहती है उसका माल निकाल के आपको बिल्कुल फ्रेश ताड़ी निकल आएगी अंदर से। उसका थोड़ा आप उसको ठोकेंगे तो उसका माल ऊपर से निकल जाएगा, दो ताड़ी निकल जाएगी, वो आप लगा सकते हो। और ये मंथानी की मोटर है और ये सारी पुली है, आप आपकी सुविधा अनुसार पुली ले सकते हैं। बड़ी लोगे तो और अच्छा है, छोटी लोगे तो थोड़ा वाइब्रेशन करेगा, बड़ी लोगे तो वाइब्रेशन नहीं करेगा, वो आपके हिसाब से आप ले सकते हो। अब फिर मोटर है तो मोटर से तो आपका कुछ है ही नहीं। इस हिसाब से मैंने आपको ये करके बताया है। अब मैं इसकी जानकारी दूँगा कि मेरे भाई और मेरे प्रेमियों का कमेंट था कि आप मेरे को मशीन बना के दो। अब मैंने मेरे प्रेमियों को और मेरे दोस्तों को पाँच मशीन बना के दिया मैंने, और पाँच मशीन मेरे अड़ोस पड़ोस में दिया है, वो चला भी रहे हैं। फिर पाँच से पच्चीस का आर्डर आ गए और पच्चीस से अब पचास का आर्डर आ गया। अब मैं ये मशीन बना के देने में असमर्थ हूँ, क्योंकि मेरा जो काम है वो काम मेरे को छोड़ना पड़े। अब मशीन बनाने के लिए कारखाना खोलना पड़े। इसलिए मेरे दोस्तों को मैं कहना चाहता हूँ कि मैं मशीन देने में असमर्थ हूँ, क्योंकि मेरे को पचास मशीन का आर्डर है और मेरे दोस्तों कमेंट में मेरे को कहते हैं आप मेरे को मशीन बना के दो, मैं तो मैं कितनी मशीन बनाऊँ, मेरे को इस हिसाब से कारखाना खोलना पड़े। और जो मेरा जो काम है वो तो काम हो होगा नहीं, और ये दूसरा काम मैं करने में असमर्थ हूँ। इसलिए मेरे दोस्तों को मैं कहना चाहूँगा कि मैं आपको मशीन बना के नहीं दे सकता, इसलिए मैंने आपको ड्राइंग बना के उसका बॉटम बना के समझाया है। आप आपके घर पे बना सकते हो और ये पंखे का बेरिंग ये यहाँ डाई में लगा सकते हो, ये वाला। अब ये ऐसा मैं किस लिए कह रहा हूँ कि मेरे दोस्तों को अच्छा लगे, मेरे दोस्तों नाराज़ नहीं होए और मेरे दोस्तों में हमेशा खुशी बनी रहे। इसलिए क्यों कहना चाह रहा हूँ, अब मैं पचास मशीन कहाँ से बना के दूँ? पाँच मशीन मैंने बना के दी है, वो चला भी रहे हैं, वो पंखे स्टेटर भर भी रहे हैं, वो अच्छा उनका काम चल रहा है। अब वो कह रहे हैं मेरे को दो, मेरे को दो, मेरे को दो। अब कमेंट में ही कम से कम जितने लोगों का कम से कम मेरे को ऐसा अंदाज है कि पचास लोगों ने मेरे को बोला हुआ है कि आप मशीन बना के दो। अब मशीन की कीमत मैंने रीजनेबल रेट रखा है केवल एक हज़ार रुपये। अब एक हज़ार रुपये की मशीन है अब एक हज़ार रुपये अब मैं मशीन बनाने अगर लग गया तो मेरे को तो इस हिसाब से कारखाना खोलना पड़े। पाँच मशीन बना के दी, पचास का आर्डर मिला। अब पचास अगर मैं बना के दूँ तो मेरे दोस्तों उनको क्या मैं मशीन कहाँ से बना के दूँ इतनी? इसलिए मैं मेरे दोस्तों से क्षमा चाहता हूँ, उनसे मैं क्षमा चाहता हूँ कि मैं आपको मशीन बना के नहीं दे सकता, क्योंकि मैं अगर आपको मशीन बना के दूँगा तो मेरा काम कब करूँगा। बस इतना ही कहना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।